Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि क्रूड ऑयल और USOIL में क्या TARGET रह सकते हैं और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि इंपैक्ट डालेंगी इन दोनों के ऊपर। तो शुरुआत कर लेते हैं कि 27 December 2023 को यानी कि वेडनेसडे को क्रूड ऑयल और USOIL में क्या रह सकता है। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देख सकते हैं कि जो पिछली वीडियो में आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ के लिए TARGET दिए थे वो यहाँ पर बहुत बढ़िया तरीके से अचीव हुए हैं और यहाँ पर USOIL में भी अच्छे तरह से हमारे जो टारगेट्स हैं देख सकते हैं कि बिल्कुल हमारे जो दिए हुए लेवल्स हैं उनसे टकराने के बाद ये वापस ऊपर की ओर को गए और हमारे दिए हुए सारे के सारे टारगेट्स यहाँ पर USOIL में अचीव हुए हैं। तो उसी तरह से अब हम यहाँ पे नेक्स्ट डे की बात कर लेते हैं। यहाँ पर ये जो उछाल हमें देखने को मिला है उसके बारे में जान लेते हैं कि वह वो क्यों हुआ। तो यहाँ पर उसका जो सबसे बड़ा रीज़न है वो ये है कि जो यूनाइटेड स्टेट्स है उसने अब ये इंडिकेशन देना शुरू कर दिया है कि अगले जो साल होगा उसमें वो अपने इंटरेस्ट रेट्स को डिक्रीज़ कर सकते हैं। अब अगर इंटरेस्ट रेट डिक्रीज़ होते हैं तो उसकी वजह से जो एक फियर बना हुआ था, एक खतरा जो बना हुआ था कि इकोनॉमिक स्लो डाउन आएगा जिसकी वजह से क्रूड ऑयल की डिमांड कम हो जाती है, वो खतरा जो है अब इससे टल जाएगा। क्योंकि अगर इंटरेस्ट रेट वो कम करेंगे तो उसकी वजह से जो कंपनीज होंगी उनको अब लोन लेना ज़्यादा आसान होगा और उनकी ज़्यादा ग्रोथ होगी, और जब कंपनीज़ की ग्रोथ होगी तो क्रूड ऑयल जो है उसकी डिमांड भी इंक्रीज़ होगी। तो वो एक अच्छी चीज़ है क्रूड ऑयल के लिए जिसकी वजह से यहाँ पर ये ऊपर की ओर को इसने मूव करा है। इसके अलावा जो हुथी ने अटैक किया था रेड सी में, उसमें भी यहाँ पर थोड़ा सा हमें पहले उछाल देखने को मिला था, लेकिन वो अब यहाँ पर कोई पॉजिटिव चीज़ नहीं दे रहा है क्रूड ऑयल के लिए। यहाँ पर क्यों नहीं दे रहा? क्योंकि जो बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं जो कि वहाँ से व्यापार करती हैं, उन कंट्रीज़ ने मिल करके एक टास्क फोर्स बनाई है जो कि हुथी के, के जो एक्शंस हैं उनके खिलाफ यहाँ पर लड़ेगी। तो उसकी वजह से अब डेनमार्क और बाकी जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने ये डिसाइड करा है कि वो अब फिर से रेड सी के थ्रू अपना जो ले जाते थे क्रूड ऑयल उसे अब वो फिर से शुरुआत करेंगे उसकी। तो, तो यहाँ पर जो एक प्रॉब्लम बनी हुई थी कि सप्लाई की प्रॉब्लम जो चल रही थी जिसकी वजह से क्रूड ऑयल ऊपर की ओर को जा रहा था, अब वो प्रॉब्लम टल रही है और सप्लाई में जो बाधा आ रही थी जिससे कि क्रूड ऑयल ऊपर जा रहा था, अब वो बाधा कम हो गई, तो सप्लाई अब नॉर्मल हो जाएगी जिसकी वजह से क्रूड ऑयल जो है वो नीचे की ओर को भी आ सकता है अब। और साथ ही यहाँ पर ये जो लेवल है मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, पहले भी वीडियोस में मैं बता चुका हूँ कि ये जो लेवल है अब ये लेवल्स काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर खतरनाक लेवल्स हैं, क्योंकि यहाँ पर बहुत बार ये पहले भी रेसिस्टेंस ले चुका है।
तो यहाँ पर फ़िलहाल अगर आप ऊपर की तरफ को ट्रेड लेते हैं तो यहाँ पर आप फंस भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है रेसिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा इसे मिल रहा है। यहाँ पर पहले भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी रेसिस्टेंस मिला है, यहाँ पर भी रेसिस्टेंस मिला है, यहाँ पर भी रेसिस्टेंस मिला है और आप देख सकते हैं इस एरिया एरिया के आसपास कितना ज़्यादा रेसिस्टेंस मिला है। यहाँ पर भी देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा रेसिस्टेंस इसे मिला हुआ है। तो ये जो पूरा एरिया है, ये पूरा का पूरा एरिया आप देख सकते हैं कि इस पूरे एरिया में कहीं पर भी ये वापस नीचे की ओर को आ सकता है। तो इस वजह से यहाँ पर अभी जो है एक और चीज़ ये भी है कि बहुत सारी कंट्रीज़ में आप जैसे कि देख सकते हैं कि जो डाटा है वो भी नहीं आ रहा है। अब डाटा नहीं आ रहा है, क्रूड ऑयल का डाटा भी आना था वेडनेसडे को, वो भी नहीं आ रहा। तो यहाँ पर बहुत सारी कंट्रीज़ में हॉलीडेज़ चल रही हैं और हॉलीडेज़ की वजह से भी जो क्रूड ऑयल है उसकी डिमांड यहाँ पर कम हो जाती है और साथ ही डाटा नहीं आता तो उसकी वजह से भी जो एकदम से हमें उछाल देखने को मिलते हैं उनके चांसेस भी कम हो जाते हैं। तो जिसकी वजह से ये जो रेसिस्टेंस का जो एरिया है ये, इसे तोड़ पाना इसे इतना ज़्यादा आसान नहीं होने वाला। तो उसकी वजह से यहाँ पर ये मोस्ट प्रोबेबली बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि यहाँ से ये नीचे की ओर को अब आ सकता है। तो यहाँ पर अब ऊपर की तरफ को अगर ये 6325 के लेवल के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग देता है तो फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट TARGET यहाँ पर बहुत बड़ा नहीं TARGET मैं दे रहा हूँ। यहाँ पर 6371 ही आपको नेक्स्ट TARGET मैं दे रहा हूँ, इससे ज़्यादा बड़ा TARGET नहीं दे रहा हूँ। जबकि डाउन साइड के लिए यहाँ पर डाउन साइड के लिए यहाँ पर आप जो है इस लेवल को यानी कि 6280 के नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आने दीजिए। उसके बाद हमारा 6220 हमारा यहाँ पर नेक्स्ट TARGET डाउन साइड को रह सकता है। इसके अलावा यहाँ पर इसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट TARGET है यहाँ पर वो 6141 का यहाँ पर नीचे की तरफ को रह सकता है। तो ये नीचे की तरफ के और ऊपर की तरफ के टारगेट्स हमने आपको दिए हैं, बहुत बड़े लेवल्स मैंने आपको नहीं दिए हैं, टारगेट्स मैंने बहुत बड़े नहीं दिए हैं। रीज़न उसका ये है कि मैं आपको पूरी एक्सप्लेनेशन दे चुका हूँ। ऊपर की तरफ को फोर्सेज हैं, नीचे की तरफ को भी फोर्सेज हैं और साथ ही फ़िलहाल छुट्टियों का भी टाइम चला हुआ है जिसकी वजह से डाटा नहीं आ रहा और डाटा नहीं आ रहा तो यहाँ पर बहुत बड़े मूव की हम यहाँ पे जो है हम नहीं कह सकते कि बहुत बड़ा मूव कोई हमें देखने को मिलेगा यहाँ पे। और तो ये क्रूड ऑयल में हमारे लेवल्स हैं। क्रूड ऑयल में काफ़ी सारी दिक्कतें भी हैं दोस्तों, क्योंकि 9 बजे मार्केट ओपन होती है और रात के साढ़े ग्यारह बारह बजे तक ये मार्केट चली रहती है और गैप अप और गैप डाउन की समस्या आती है। और साथ ही सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि mcx में जब भी आप ट्रेडिंग करते हैं तो लाखों में आपको यहाँ पर सबसे पहले मार्जिन रखना पड़ता है। तो उसका सॉल्यूशन है USOIL में ट्रेड लेना। USOIL में अगर आप ट्रेडिंग करते हैं तो सबसे पहले तो आपको गैप अप और गैप डाउन की प्रॉब्लम नहीं आती क्योंकि मार्केट कंटिन्यूटी में चली रहती है। दूसरा, यहाँ पर आपको मार्जिन, जो आप लाखों में मार्जिन mcx में रखते हैं, यहाँ USOIL में आपको वो मार्जिन भी रखने की जरूरत नहीं है। सिर्फ साढ़े चार डॉलर से आप ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। साढ़े चार डॉलर से आप ट्रेड कीजिए और सेम वही इफेक्ट जो क्रूड ऑयल पे पड़ते हैं, जो चार्ट यहाँ पर इसका होता है वही चार्ट इसका भी होता है, तो यहाँ पर आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो अब आप फॉरेक्स ट्रेडिंग अगर करना चाहते हैं तो उसका जो प्लेटफॉर्म है वो है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म, और एक्सनेस के से बढ़िया प्लेटफॉर्म आपको कोई और नहीं मिलेगा। दुनिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है एक्सनेस। इसके अलावा जो बाकी प्लेटफॉर्म्स हैं वो इतने ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है और भरोसे लायक भी नहीं है, तो इसलिए मैं आपको रेकमेंड करता हूं कि आप एक्सनेस पर ही अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करें। मैं भी सालों से इसका यूज़ कर रहा हूं, इसलिए मैं आपको पूरे भरोसे के साथ कह सकता हूं कि एक्सनेस जो है उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, यहाँ पर आई बटन है या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स के सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे वहाँ पर आपको वीडियोस मिल जाएंगी। वहाँ पर आप उन वीडियोस को देखिए कैसे step by step account open करते हैं, एक्सनेस पर कैसे मनी ऐड करते हैं, कैसे विड्रॉ करते हैं, तो वो वीडियोस आप देखिए और कैसे अकाउंट बनाते हैं वो आप उनको देख करके बनाइए। तो जल्दी से एक्सनेस पर अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए और USOIL में ट्रेडिंग कीजिए। अब हम यहाँ पे जो है USOIL की भी बात कर लेते हैं। तो USOIL में यहाँ पर सेवन, ये जो लेवल है, अब इस लेवल से ऊपर यहाँ पर काफ़ी रिस्की इसके लिए है, और अगर ये इस लेवल के ऊपर अगर यहाँ पर जाता है तो यहाँ पर इसका जो TARGET है वो ये लेवल मैं आपके लिए यहाँ पर दे रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसने फ़िलहाल ये, ये वाली कैंडल जो है वो फ़िलहाल चल रही है और क्लोजिंग नहीं आई है। अगर यहाँ पर इसके ऊपर, इस लेवल के ऊपर 75.48 के ऊपर अगर क्लोजिंग ये देती है, अभी फ़िलहाल तो चल रही है, क्लोजिंग नहीं आई है, तो अगर देती है तो फिर हमारा नेक्स्ट TARGET 75.98 रह सकता है। लेकिन अगर ये इसके नीचे रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो फिर उसके बाद नेक्स्ट TARGET हमारा यहाँ पे 74.95 रहेगा, और उसके नीचे भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग आती है तो नेक्स्ट TARGET यहाँ पर हमारा ये लेवल रहेगा, ये है 74.53 का लेवल। तो ये हमारे लेवल्स हैं डाउन साइड के लिए जो मैंने आपको दिए हैं। अगेन यहाँ पर भी एक एक दो दो ही लेवल मैं आपको दे रहा हूँ, ज़्यादा लेवल नहीं दे रहा हूँ क्योंकि ज़्यादा मूव की यहाँ पर आशंका लग नहीं रही है। तो यहाँ पर ये हैं लेवल्स क्रूड ऑयल और USOIL के। और आई होप आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही हैं, हमसे भी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं है। तो ट्रेड लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.